आप कौन है? हेलो बेटा, मैं आपके पापा का दोस्त तमित अंकल ममी पापा घर पे नहीं है, आप बात में आ जाना कोई बात नहीं बेटा, मुझे आपके पापा नहीं भीजा है मेरे पास में आपके लिए चॉकलेट भी है और लोलीपोप भी आप गेट खोलो बस सॉरी अंकल, ममी पापा ने मुझे मना किया है किसी भी अजनभी के लिए गेट नहीं खोलना बेटा, मैं कोई अजनभी थोड़ी ना हूँ पाया तो आपको कि आपके पापा का दोस्त हूँ एक सेकिन अंकल, मैं पापा से कॉल करके पूछ लेती हूँ बेटा, सुनो एक मिनिट, लिसन हाँ अंकल वो बेटा, मैं आपको बताना नहीं चाता था आपकी मम्मी का ना, एक्सिडेंट हो गया है मम्मी का एक्सिडेंट? अब कैसी है मम्मी? अरे बेटा, बहुत ज़्यादा हालत खराब है वो होस्पीटल में भरती हैं और आपको याद कर रही हैं वो आपसे मिलना चाती हैं आप अटाक से गेट खोलो बेटा और जल्दी से चलो मेरे साथ इन सब में समय मत खराब करो बेटा बेटा बहुत ज़्यादा सीरियस हैं वो ठीक है अंकल मैं गेट खोल देती हूँ हाँ बेटा खोलो जल्दी से गेट खोलो आप मुझे मेरी मम्मी के पास लेके चलो मैं आपके साथ चलती हूँ कोई भी अजनभी आए तो गेट मत खोलना सबसे पहले उससे वो पासवर्ट पूछना जो हम आपको बताते हैं मौर्णिंग में लेकिन जब तक वो सही पासवर्ट नहीं बताएं तो तब तक गेट नहीं खोलना पासवर्ट पासवर्ट कैसा पासवर्ट अगर पापा ने आपको भेज जा है तो आपको पासवर्ट भी पता होगा ना अंकल महलया पासवर्ड बताओ तभी मैं आपके साथ जाऊंगी अरे नहीं हाँ मुझे याद है वो बताया था उन्होंने मुझे वो पासवर्ड क्या था हाँ I love you पापा ये रॉंग पासवर्ड है अरे बेटा आप ना इन सब चीजों में समय खराब कर रहे हूं मैं आपसे कह रहा हूं कि आपकी मम्मी की आलत बहुत ज्यादा खराब है आपके पापा नहीं मुझे लेने के लिए बेजा है अब आप ये कहा पासवर्ड पासवर्ड के चक्कर में पड़े हो बेटा जल्दी से चलो कि मम्मी आपको याद कर रही है इसका मतलब आपको मम्मी पापा ने नहीं बेजा अभी रुको मैं पुलिस अंकल को बिलाते हूं फिर वो आपको पासवर्ड याद कराएंगे पुलिस अरे क्या हुआ अंकल याद आया क्या अरे अंकल पासवर्ड याद आया क्या लगता अंकल तो चले गए चलो कोई बात नहीं पासवर्ड याद करके आएंगे अंकल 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 आया अंकल वो आपको पासवर्ड बाते हूं